हेलो एवरीवन, क्या आप बता सकते हैं कि एक माँ का सबसे बड़ा डर और सबसे बड़ी खुशी क्या होती है? मैं आपको बताती हूँ। सबसे बड़ा डर ये होता है कि आज बच्चे को जो टिफ़िन में दिया है वो पूरा ख़त्म होगा या नहीं होगा। और सबसे बड़ी खुशी उसके चेहरे पर तब आती है जब वो टिफ़िन एक्चुअली खाली मिलता है वापस आने के बाद। Welcome to spicy cook. आज हम इसी तरह की दो मज़ेदार बहुत ही टेस्टी रेसिपीज़ बनाने वाले हैं जो बच्चों को अगर आप टिफ़िन में देंगे तो I am sure कभी भी आपका बच्चे का टिफ़िन वापस खाली ही आएगा, भरा हुआ नहीं आएगा। <laughs> मैंने तीन स्लाइसेस लिए हैं और तीन में से और तीनों को ना मैंने साइड्स इनकी कट कर ली हैं। उनमें से दो पर मैंने वीबा की ये पिज़्ज़ा टॉपिंग लगाई है और बहुत इजी है ये बनाने में, इतने इजी हैं कि आप फटाफट से सुबह रेडी कर लेंगे और बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, बच्चों को बहुत अच्छे लगते हैं ये। अब मैंने दो के ऊपर चीज़ को ग्रेट करके स्प्रेड कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर ये किया की पिज़्ज़ा ओरिगेनो डाल रही हूँ, ये बहुत टेस्टी होती है और मैं यही यूज़ करती हूँ। आप चाहें तो आप कोई और भी ओरिगेनो यूज़ कर सकते हैं। और मैं किया की ही चिली फ्लेक्स यूज़ कर रही हूँ। मैं इन दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मैंने ये अमेज़ोन से ख़रीदे हैं तो मैं ये इन चीज़ों का दे दूँगी। चीज़ आपने मोज़रेला लेना है। अच्छा, अब क्या करा है मैंने, एक के ऊपर तो मैंने दूसरा स्लाइस रख दिया, ठीक है। अब ये जो जिस पे मैंने कोई स्लाइस नहीं रखा, इसको आप इसी तरह से आप अपनी पसंद की शेप्स में काट लीजिए। मैं इनको चार स्क्वायर में काट रही हूँ। एंड बिलीव माय वर्ड्स, मैं ये जब भी अपने बच्चों को टिफ़िन में देती हूँ ना, या तो उनके पेरेंट्स के मेरे पास फ़ोन आते हैं कि प्लीज़ इसकी रेसिपी बता दीजिए, या फिर वो बच्चे खुद ही आ, मेरे बच्चों से रेसिपी पूछते रहते हैं कि प्लीज़ अपनी मम्मी से इसकी रेसिपी पूछ के बताओ, क्योंकि ये बहुत टेस्टी होता है। और पता है क्या होता है कि पिज़्ज़ा को इसको आपको इसको मतलब चीज़ को आपको पिघलाने की ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं है, क्योंकि आप टिफ़िन में दे रहे हो, वो बैग में इतनी गर्मी होती है कि ये चीज़ अपने आप ही जब बच्चों ने खाना होता है ना तब तक मेल्ट हो जाता है। और जो दूसरा हमने आ, बनाया था सैंडविच सॉर्ट ऑफ बनाया था, उसको मैं कर लूँगी ग्रिल। अब उसको ग्रिल करने के बाद जब वो आपका ग्रिल हो जाएगा तो आप उसको भी अपने मनचाही शेप में, मैं ट्रायंगल्स में काट रही हूँ, मनचाही शेप में आप उसको भी काट दीजिए। तो आपकी one is the pizza sandwich and the other one is the pizza cheese toast. बहुत टेस्टी लगते हैं, बच्चे बहुत पसंद करते हैं इसको। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मुझे पक्का बताइएगा कि आपके बच्चों को ये रेसिपी कैसी लगी। And I am sure you will be very happy कि आपके बच्चे का टिफ़िन खाली वापस आया है। See you in the next video. Till then bye bye.